Bigg Boss के घर में नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है तो नॉमिनेशन तो होगा ही। जी हाँ सोमवार आज रात को नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है तो उसमें काफ़ी लोग नॉमिनेट हो रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि जान कुमार सानू को राहुल वैद्य ने जो है नेपोटिज्म के रीज़न की वजह से जो है वो नॉमिनेट कर दिया। उसके बाद काफ़ी और लोग हैं जो नॉमिनेट हो गए, लेकिन इस वीडियो में क्या मैं बता रहा हूं, जी हाँ, kavita kaushik जो कि है Bigg Boss की नई कप्तान, उन्होंने किसको बचाया, यानी कि आज रात को वो किसको बचाने वाली है नॉमिनेशन से, यानी कि झट से यूं बाहर निकालने वाली है। तो चलिए मैं बताता हूं। नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, खमा के केम छोके हाल कैसे कायम मैं हूं करण रजानी, आप देख रहे हैं बॉलीवुड की खबरें लगातार हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। दोस्तों, kavita kaushik नई कप्तान कहती हैं कि मैं बचाऊंगी नॉमिनेशन से eijaz khan को। जी हाँ, eijaz khan को। माय गॉड, मजा आने वाला है बहुत ज्यादा। eijaz khan नॉमिनेशन में जाते हैं और यूं निकाल देती है, क्योंकि kavita kaushik जो है वो eijaz khan की काफ़ी अच्छी दोस्त है। पहले भी eijaz khan के काफ़ी अच्छे दोस्त रह चुके, salman khan, सोहेल खान ने भी इनके साथ में काम किया है। kavita kaushik कहती हैं कि मैं eijaz khan को सेव करना चाहूंगी। ऐसे में दूसरे घर वालों की शक्ल देखने लायक है, क्योंकि किसी ने ये नहीं सोचा था कि eijaz khan अचानक में बच जाएंगे। आज रात को जो आप देखने वाले हैं दोस्तों, वो बढ़िया मजा आने वाला है। सारे नॉमिनेशंस मैं आपको नहीं बताऊंगा, अगर सारे बता दूंगा तो आज रा-, रात को आप देखोगे कैसे। कल बताऊंगा जिसने मिस किया उनके लिए, क्योंकि कुछ तो बातें सस्पेंस होनी चाहिए, लेकिन ये बताना तो जाहिर है क्योंकि मजा तो आना चाहिए। जब आप देखोगे तब आप देखोगे कि kavita kaushik कहती है मैं अपने दोस्त eijaz khan को नॉमिनेशन से इस हफ्ते बचाना चाहूंगी, यानी कि इस हफ्ते, यानी कि शुक्रवार, शनिवार, रविवार को भी आप eijaz khan को ही देखेंगे, यानी कि आज से लेकर सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार रोज eijaz khan को आप देखेंगे। ये तो कंफर्म्ड हो चुका है। और eijaz khan के अस्सी हजार रुपए तो शुरू ही है। जी हाँ, हर हफ्ते जो उन्हें रकम मिलती है वो शुरू है। ऐसे में आप क्या सोच रहे हैं, eijaz khan को वोट दे या ना दे, eijaz khan नॉमिनेशन की प्रक्रिया से बाहर आ जाएंगे। बहुत मजा आने वाला है आज, क्योंकि नई कप्तान है kavita kaushik। आप देखते रहें बॉलीवुड की खबरें हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। मैं हूं anchor Karan Rajani. Take care and good bye.